Hey everyone, welcome back to Deepa ke Vyanjan channel. आप तो रेसिपी देख के समझ गए होंगे कि आज मैं कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ जो मेरे हस्बैंड को तो बहुत पसंद है। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को। आज की डिनर में मैं बनाने वाली हूँ Paneer Lababdar और साथ में बनाऊंगी नान। नान भी मैं घर पर ही तैयार करूँगी और इसके लिए कुछ तैयारियाँ करनी होंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे 200 ग्राम पनीर को क्यूब्स में काट लिया है। शेप आप अपने अनुसार रख सकते हैं। Paneer Lababdar में कुछ सब्जियाँ जाएंगी, कुछ मसाले जाएंगे, तो वो भी तैयारियाँ कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज काट लिया है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर, कुछ मसाले लिया है, अदरक और लहसुन ले लिया है। सबसे पहले मैंने पैन को गर्म कर लिया है। इसमें एक tbsp Cooking oil डाला है। तेल को गर्म होने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा, दो छोटी इलायची, दो तेज़पत्ता, अदरक, लहसुन डाल दिया है। इन मसालों के साथ अब जाएगा प्याज। प्याज को मैंने थोड़ा मोटा मोटा काटा है, साथ में डाला है दो हरी मिर्च। Paneer Lababdar की जो ग्रेवी होती है वो थोड़ी लटपटी होती है, थोड़ी सी रिच होती है, तो काफ़ी मज़ा आता है Paneer Lababdar बनाने में भी और खाने में भी। यहाँ पर मैंने सारे मसालों को मिक्स कर दिया है। गैस का फ्लेम लो रखा है और ढक्कन लगाकर इसे थोड़े से दो से तीन मिनट तक कुक होने देंगे। एक से दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाकर एक बार चेक कर लिया है। वैसे बीच-बीच में चेक करना ज़रूरी है, वरना कभी-कभी जल जाता है। मैंने सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। वापस से ढक्कन लगाकर इसे छोड़ दिया है। अब थोड़ा सा प्याज सॉफ्ट हो चुका था, मतलब ट्रांसलूसेंट हो गया था, तो मैंने इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसे मैंने मोटा-मोटा ही काटा है वो भी डाल दिया है। दस से बारह था काजू का टुकड़ा और दो से तीन कश्मीरी लाल मिर्च, साथ में मैंने कुछ पाउडर भी डाले हैं, जैसे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और नमक। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और इसे वापस ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर छोड़ दिया है। प्याज और टमाटर के साथ हम थोड़ा सा धनिया पत्ती का डंठल डाल देंगे, इससे स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। सबको मिक्स कर दिया है, ढक्कन लगाकर छोड़ दिया है इसे कुक होने के लिए। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी सब्जियाँ काट लूँगी। सब्जियों में मैंने लिया है टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च। बीच-बीच में मैंने मसालों को चेक कर लिया है कहीं जल ना जाए। Paneer Lababdar की जो ये रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल Resturant style है और काफ़ी अच्छी बनी थी ये रेसिपी। मतलब आप लोग एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। दो से तीन बार मैंने ढक्कन हटाकर मसालों को चेक कर लिया है और ये काफ़ी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया था। यहाँ पर मैंने सब्जियों को भी बारीक काट लिया है, जैसे फ्रेश धनिया पत्ती मैंने काट कर रख लिया है। अब मैं काट लूँगी शिमला मिर्च। शिमला मिर्च इसमें डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्किप कर दें। इसके अलावा मैंने काटा है प्याज और टमाटर।
ये सारी सब्जियाँ जो हैं वो ग्रेवी के तड़के में जाएंगी। यहाँ पर मसाले भी अच्छी तरह से कुक हो गए थे, सॉफ्ट हो गए थे, कलर काफ़ी अच्छा आया था। मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और मसालों को ठंडा होने के बाद इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया है ताकि हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लें। मसालों को बिना पानी के ही हमें पीस कर तैयार करना है, तो मैंने इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं किया है और ये काफ़ी आराम से पिस जाती है। तो कुछ इस प्रकार से पेस्ट पीस कर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे छान लूँगी किसी छन्नी में। तो यहाँ पर आप मसालों का टेक्सचर और कलर देख सकते हैं, काफ़ी ब्राइट कलर आया है, टेक्सचर भी काफ़ी अच्छा था। तो यहाँ पे वापस से मैंने वही पैन का यूज़ किया है, उसमें मैंने एक tbsp Cooking oil डाला है। तेल के गर्म होने पे मैंने पनीर के टुकड़े को डाल दिया है। साथ में डाला है आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। सबको अच्छी तरह से टॉस कर लेंगे और पनीर का एक अच्छा कलर आने तक इसे फ्राई कर लेंगे। पनीर बिल्कुल अच्छी तरह से भुनकर तैयार है, आप देख सकते हैं। वापस से मैंने इसी पैन का यूज़ किया है और इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाला है, साथ में डाला है थोड़ी सी जीरा, मतलब आप साफ जीरा भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को अच्छी तरह से मैं गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। प्याज का काफ़ी अच्छा कलर आ गया था। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा सा डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसमें एक चम्मच मैं डालूंगी धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ टमाटर। यहाँ पर मैंने आधा और एक टमाटर का यूज़ किया है और उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया ताकि ये टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि मसाले जले ना। पानी डालने के बाद मैंने ढक्कन लगा दिया है और गैस का फ्लेम लो करके इसे थोड़ी देर के लिए कुक होने दिया है। इधर मैं जब तक कसूरी मेथी को फ्राई कर ले रही हूँ, तो यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। कसूरी मेथी भून चुका था, मैं इसे साइड में रख दूंगी ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए और इधर मैं मसालों को चेक कर ले रही हूँ। ढक्कन हटाते ही काफ़ी अच्छी खुशबू आने लगी थी मसालों से। इसे चलाते हुए मैंने एक से दो मिनट तक फ्राई किया है और तेल जो है वो अब सेपरेट होने लगा था। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ जो शिमला मिर्च मैंने बारीक काट कर रखा था उसे, और सबको अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स कर दूँगी। शिमला मिर्च को थोड़ी देर मसालों के साथ भुनने के बाद अब इसका कलर कुछ इस प्रकार से आया है। यहाँ पर हम ऐड कर देंगे जो मैंने ग्रेवी को पीस के रखा था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। मसालों को मिक्स करने के बाद अब मैं इसे ढक्कन लगाकर थोड़ी देर के लिए कुक करूँगी जब इसमें अच्छी तरह से बॉयल आ जाए। इधर हस्बैंड भी ऑफिस से आ गए थे और घर में इंटर करने के बाद उन्होंने कहा तुम ज़रूर कुछ स्पेशल बना रही हो, क्योंकि पूरे घर में इसकी खुशबू फैली हुई थी। नान के लिए जो मैंने आटा लगाया था उसे मैंने माइक्रोवेव में 10 से 15 मिनट के लिए रख दिया था ताकि ये अच्छी तरह से फर्मेंट हो जाए। और मैं यहाँ पर आपको आटा भी दिखा दे रही हूँ, काफ़ी अच्छी तरह से तैयार है आटा नान बनाने के लिए।
इधर मैं आप लोगों को ग्रेवी भी दिखा दे रही हूँ, काफ़ी अच्छा कलर आया है। एक बार इसे मैंने मिक्स करने के बाद इसमें एक चम्मच मैंने चीनी डाला है। चीनी डालना भी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। अब बिल्कुल ग्रेवी तैयार हो चुकी थी। अब मैंने इसमें डाल दिया है पनीर के टुकड़े जिसे मैंने फ्राई करके रखा था। साथ में डाला है दो चम्मच इसमें दूध की मलाई। मैं घर का ही मलाई यूज़ करती हूँ अपने रेसिपीज़ में। तो इसे मिक्स देने के बाद वापस से ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट के लिए छोड़ दिया है। अब इसमें काफ़ी अच्छी तरह से बॉयल आने लगा था, कलर भी काफ़ी अच्छा आया था, तो ये बिल्कुल बनकर तैयार है। Paneer Lababdar की ये रेसिपी खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसमें थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ती से गार्निश कर रही हूँ, इससे इसका जो स्वाद है दोगुना तिगुना हो जाएगा। मैंने ढक्कन लगाकर इसे रेस्ट पे रख दिया है। और इधर मैंने गर्मा-गर्म नान तैयार कर लिया है, जिसे मैंने आटे से ही बनाकर तैयार किया है। और सर्व करने के पहले इस पर मैंने थोड़ा सा Butter लगा दिया है और इसे सर्व किया है इस Paneer Lababdar के साथ, जो काफ़ी स्वादिष्ट, काफ़ी टेस्टी बनी थी। आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और ये रेसिपी ट्राई करने के बाद हस्बैंड का रिएक्शन कुछ इस प्रकार से था। यदि ये रेसिपी आप लोग को वाकई बहुत पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। इधर मैं आपको नान भी तोड़ के दिखा रही हूँ, काफ़ी सॉफ्ट बना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।